नमस्कार दोस्तों, India ab bolega news चैनल में आप सभी का स्वागत है। यूपी की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने ज्ञानवापी के मामले पर कहा कि इस तरीके के माहौल से देश में शांति सौहार्द के माहौल को बिगाड़ने का काम किया जा रहा है। जिस तरीके से बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई आसमान छू रही है, उससे ध्यान भटकाने के लिए बीजेपी और उनके सहयोगी दल के लोग धार्मिक भावनाओं को भड़काने का काम कर रहे हैं। आज़ादी के वर्षों बाद धार्मिक स्थलों को निशाना बनाया जा रहा है, जो बहुत गलत है। बसपा प्रमुख मायावती ने कहा कि षड्यंत्र के तहत लोगों की धार्मिक भावनाओं को भड़काया जा रहा है, इसी से अपना देश मजबूत नहीं बल्कि कमजोर ही होगा। इस पर बीजेपी को ध्यान देने की जरूरत है। इसके साथ ही एक धर्म विशेष के तहत नाम परिवर्तन के मामले पर इसी से देश में शांति और भाईचारे के माहौल खत्म होगा। मायावती ने जनता को सतर्क रहने के साथ साथ कहा कि इस तरीके के बयानबाजी और धार्मिक माहौल से सभी लोगों को सतर्क रहना होगा।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, subscribe कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।